जॉब जॉब्स एंड करियर में मैं आपको स्वागत करता हूं। आज हम बात करेंगे यूरोपियन Visa, शेंगेन वीज़ा के बारे में बात करेंगे। शेंगेन कंट्री और यूरोपियन यूनियन कंट्री जो 27 कंट्री है उसके Visa के ऊपर मैंने काफ़ी सारे वीडियोज आपके लिए ला चुका हूं पहले। तो अभी 2026 में शेंगेन का जो Visa है ऑनलाइन होने जा रहा है 2026 में। उसका मतलब है जैसे कि आप इंडिया में हो तो आप यूरोप में कोई भी कंट्री ट्रैवल करना चाहते हो, यूरोपियन यूनियन का जो शेंगेन एरिया है कोई भी कंट्री ट्रैवल करना चाहते हो तो आपको इन एडवांस 2-3 महीना पहले तो आपको उस एम्बेसी में जाकर Visa अप्लाई करना पड़ता है। उसके लिए आपको बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स रेडी करना पड़ता है आपका, जैसा कि आपका इनकम टैक्स रिटर्न फाइल 3 साल का, 6 महीने का बैंक स्टेटमेंट और ट्रैवल इंश्योरेंस। तो बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स आपको पहले रेडी करना पड़ता है। फिर एम्बेसी में जाकर या VFS global द्वारा आप schengen visa अप्लाई करते हो तो schengen visa application होते होते या इंटरव्यू होता है या नहीं होता है, या डॉक्यूमेंट्स मिस हो जाता है या दोबारा अपने डॉक्यूमेंट्स फिर देते हो, तो ऐसा करके कभी कभी एक महीना मिनिमम तो एक महीना लग जाता है फर्स्ट टाइमर को, और एक महीना लग जाता है मिनिमम, और मैक्सिमम भी 2-3 महीना कभी कभी हो जाता है। तो इसमें बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम आता है कि बहुत सारे लोगों का Visa रिजेक्ट भी हो जाता है, क्योंकि ये डिपेंड करता है कभी कभी एम्बेसी के ऊपर। एम्बेसी के जो स्टाफ है उनका एम्बेसी का पास, Visa ऑफिसर के पास फुल पावर रहता है, वो कोई भी एप्लीकेशन को रिजेक्ट भी कर सकते हैं। हर साल मिलियंस के हिसाब से Visa अप्लाई होता है और मिलियंस के हिसाब से Visa काफ़ी सारे रिजेक्शन होता है। तो इसलिए जितने सारे मेंबर कंट्री है, शेंगेन का जो मेंबर कंट्री है, उन्होंने डिसाइड किया है कि अभी उनका Visa ऑनलाइन करेंगे, क्योंकि जैसे कि आपका शेंगेन एरिया का, शेंगेन कंट्री का जो आप Visa अप्लाई करते हो तो हर साल में हर 6 महीना में आपको 3 महीना कोई भी शेंगेन जोन में रुक सकते हो। तो उसमें अलग अलग कंट्री को बेनिफिट नहीं मिलता है। जैसे कि आपने जर्मनी गया, जर्मनी में आपने 1 महीना रुका, फिर पोलैंड गया 1 महीना रुका, फिर दूसरा ऑस्ट्रिया गया 1 महीना रुका, तो 3 महीना हो गया। तो एज पर the rule आपने सेकेंड टाइम अप्लाई नहीं कर सकते, फिर आपको 6 महीना वेट करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो 6 महीना फिर आपको वेट करना पड़ता है, फिर उसके बाद ही अप्लाई करोगे। उसमें क्या होता है, अगर कोई टूरिस्ट, कोई ट्रैवलर दूसरा शेंगेन कंट्री ट्रैवल करना चाहेगा तो वो अप्लाई नहीं कर पाएगा। इसलिए हर दूसरा कंट्री को, दूसरा शेंगेन मेंबर कंट्री को ये लॉस होता है कि उनका टूरिस्ट अराइवल में लॉस होता है। इसलिए उन्होंने डिसाइड किया कि उसको ऑनलाइन किया जाएगा। ऑनलाइन करेंगे तो कोई भी पर्सन, उनके पास डॉक्यूमेंट रेडी है तो कोई भी कंट्री जाना चाहेगा तो Visa ऑनलाइन में अप्लाई करेगा, तो ई Visa विदिन 4-5 दिन में ई Visa उनका ईमेल में आ जाएगा, फिर वो तुरंत उस कंट्री को ट्रैवल कर सकता है। तो ये Visa का जो ड्यूरेशन हो सकता है 15 दिन रहेगा या एक महीना रहेगा, वो अभी डिसाइड नहीं हुआ है। 2026 में स्टार्ट होगा, 1 जनवरी 2026 में स्टार्ट होगा। तो ये जो ड्यूरेशन ऑफ Visa 15 दिन हो सकता है या एक महीना हो सकता है। वो कैसे होगा कि आपको डॉक्यूमेंट तो रेडी करना पड़ेगा, आपको return ticket, income tax return document, income tax return file, आपका 6 महीने का बैंक स्टेटमेंट, आपका passport copy first page last page, और अगर आपने अमेरिका, कनाडा या कोई भी शेंगेन जोन में आप ट्रैवल कर चुके हो उस Visa का पेज, ये सब डॉक्यूमेंट को आप PDF file में रेडी करके सेव करके रखना है। रखने के बाद आपको शेंगेन जिस कंट्री को आपको ट्रैवल करना है उस कंट्री का जो Visa application पेज है एम्बेसी का, ऑनलाइन में जाके आपको अप्लाई करना है। अप्लाई करने के बाद आपको डॉक्यूमेंट सबमिट करना है। अगर आप फर्स्ट टाइम ट्रैवलर है तो आपको आइदर एम्बेसी जाना है या VFS में जाकर आपको फिंगरप्रिंट देना है। अगर आप सेकेंड टाइम जा रहे हैं तो आपको फिंगरप्रिंट नहीं चाहिए। तो Visa आपका 4-5 दिन में आपका ईमेल में आ जाएगा, फिर आप प्रिंट आउट निकाल कर आप ट्रैवल कर सकते हो। और आपको ये 30,000 यूरो का चाहिए ट्रैवल इंश्योरेंस, ठीक है, 30,000 यूरो का ट्रैवल इंश्योरेंस 7-8 हज़ार में मिल जाएगी। तो इतना डॉक्यूमेंट होने के बाद आप यूरो का जितने सारे यूरोपियन यूनियन का जो कंट्रीज है, हर कंट्री को आप ट्रैवल कर सकते हो। एक महीना जर्मनी में रुक सकते हो, एक महीना ऑस्ट्रिया में रुक सकते हो। कोई भी कंट्री आप जाना चाहते हो ऑनलाइन में अप्लाई करके दुनिया में कोई भी कंट्री में हो उस कंट्री से उस कंट्री को जा सकते हो। एग्जाम्पल मैं कि आप इंडियन हो और आप मलेशिया में हो, तो मलेशिया में टूरिस्ट Visa में हो, तो आपको जाना है यूरोप में, जर्मनी जाना है, लेकिन आपको मलेशिया का रेसिडेंसी नहीं है, तो आपको क्या करना पड़ता है, फिर इंडिया आना पड़ता है, फिर इंडिया में अप्लाई करना पड़ता है। लेकिन इस टाइप का Visa में अगर डॉक्यूमेंट्स आपके पास रेडी है तो आप ऑनलाइन में एनी कंट्री, कोई भी कंट्री में आप रहते हो विदाउट रेसिडेंसी में, तो आप अप्लाई कर सकते हो। 4-5 दिन में Visa आपका अकाउंट में ईमेल में आ जाएगा, फिर तुरंत आप उस यूरोपियन यूनियन का उस कंट्री को जा सकते हो। अगर यूरोपियन Visa, Schengen visa कोई भी कंट्री का, Germany, Austria, Switzerland, Norway, Sweden, France, कोई भी कंट्री को आपको ट्रैवल करना है तो उस कंट्री के बारे में जानना है, Visa कैसे अप्लाई करना है, सब कुछ जानना है, तो आपको ई बुक पढ़ना है, ई बुक, डिजिटल बुक पढ़ना है हिंदी या इंग्लिश में, तो आप हमें लिख सकते हो। अभी हमारा कंपनी मैं लिखा हूँ, ई बुक रेडी है, ई बुक आप बाय कर सकते हो। आप हमारा ये जो ऑनलाइन हमारा मैगजीन है, ऑनलाइन मैगजीन है www.ujob.com, इस साइट में जाकर आप पढ़ सकते हो। ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी मिल सकती है आपको Visa के बारे में, ग्लोबली वर्ल्ड वाइड Visa के बारे में, इमिग्रेशन के बारे में, ट्रैवल के बारे में, जॉब्स के बारे में। तो ये सब जानकारी के लिए आप हमारा ऑनलाइन ट्रैवल Online magazine www.ujobs.com, ujobs.com में जाकर पढ़ के इन्फॉर्मेशन पा सकते हो। और अगर आपको ई बुक चाहिए, ई बुक के लिए आप हमें लिखिए, पेमेंट करने के बाद हम आपको ई बुक भेज देंगे बाई Whatsapp में। ऑल्सो कोई भी कंट्री आपको ट्रैवल करना है, Visa ऑन टूरिस्ट Visa और जॉब पाने के लिए, तो आप ई बुक खरीद सकते हो। एग्जाम्पल, आपको जर्मनी में जॉब चाहिए तो how to find a job in Germany, हमारे ई बुक पढ़िए, और जितने सारे ई बुक मैंने लिखा हूँ, तो ई बुक पढ़ोगे तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी आएगा। तो ई बुक का प्राइस है 450 रुपया। ऐसे वर्ल्ड में जितने सारे देश है सब कंट्री का ई बुक रेडी है। How to find a job in Germany, how to find a job in Switzerland, how to find a job in America, her country का ई बुक मिलेगा। प्राइस है 450 रुपीज़। अगर आपको ई बुक चाहिए आप हमें लिख सकते हो, या ई बुक चाहिए हमें लिखने के बाद, पेमेंट करने के बाद हम आपको ई बुक बाई Whatsapp में भेज देंगे। और ज़्यादा जानकारी के लिए www.ujobs.com में पढ़िए, ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगा। Thank you, धन्यवाद, जय हिंद।